तो क्या 2022 में हमें iPhone 12 Pro लेना चाहिए? 12 Pro का प्राइस इस समय आपको लगभग 50,000 से लेके 60,000 देखने को मिलेगा। वेरियस वेबसाइट में आपको लगभग ये 55,000 में, किसी किसी वेबसाइट में 60,000 देखने को मिलेगा। तो क्या 60,000 रुपया इन्वेस्ट करना 2022 में सही डील होगा? iPhone 12 Pro की अगर हम लोग नए की बात करें तो नया यहाँ पे आप लोग लगभग एक लाख दस हजार के आसपास मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे क्या है खूबी iPhone 12 Pro का और क्या हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ओवरऑल इसके बिल्ड और डिजाइन के ऊपर। चाहे आप iPhone 13 ले लेते हो या तो iPhone 12 नया ले लेते हो, तो जो इसमें बिल्ड आपको मिलता है प्रो, मतलब यहाँ पे आईफोन में डेफिनेटली ये प्रो होता है, क्योंकि इसका जो डिजाइन है और लुक जो है वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त आपको देखने को मिलता है। किसी भी नॉन प्रो मॉडल से ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक आता है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम लोग फ्रेम की बात करें तो फ्रेम यहाँ पे कंप्लीटली स्टेनलेस स्टील का बना है, जिसमें आपको फिंगरप्रिंट डेफिनेटली लग जाता है। पीछे का जो यहाँ पे ग्लास है ये कंप्लीटली एक मैट ग्लास है। उस तरह का डिजाइन आपको डेफिनेटली किसी भी नॉन प्रो मॉडल में देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप डिजाइन वाइज बहुत एक अच्छा फोन ढूंढ रहे हैं तब ये डिजाइन आपको काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। और अगर आपको अच्छे कंडीशन में मिल जाए, जिस तरह का यहाँ पे मुझे मिला है, कहीं भी कोई भी स्क्रैच नहीं है, तो उस तरह का अगर आपको मिल जाता है तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा डील होगा। और डिजाइन वाइज डेफिनेटली मैं ये कह सकता हूं कि नॉन प्रो से प्रो वाला जो मॉडल होता है उसमें काफी ज्यादा अट्रैक्टिव आपको लुक देता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग इसके बैटरी बैकअप हमें कैसा देखने को मिलता है। अगर आप नया फोन ले लोगे तो उसमें डेफिनेटली आपको बैटरी बैकअप ज्यादा देखने को मिलेगा। इसको मैंने ओल्ड में लिया था तो यहाँ पे जो इसका बैटरी हेल्थ आया था वो 88% आया था और एक महीने से इसको मैं एकदम बहुत ही ज्यादा रगड़ के यूज कर रहा हूं और अभी तक इसका जो बैटरी हेल्थ है वो ड्रॉप नहीं हुआ है। बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बैटरी बैकअप काफी अच्छा देखने को मिलता है। लगभग यहाँ पे एक दिन तो आराम से चल जाता है। कि अगर आप थोड़ा बहुत कम यूज करते हो उस केस में ये बैटरी आपका डेढ़ दिन भी चला सकता है। अगर यहाँ पे हम लोग चार्जिंग स्पीड की बात करें, इससे पहले मैं iPhone 13 भी यूज किया हूं, iPhone 12 भी यूज किया हूं, उसके कंपैरिजन में यहाँ पे चार्जिंग स्पीड जो है इसका काफी ज्यादा है। अब ये क्यों होता है उसका मुझे कोई प्रैक्टिकल रीजन नहीं पता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे 12 Pro जो है वो लगभग 50 से लेके 55 मिनट में मेरा यहाँ पे फुल चार्ज हो जाता है। तो चार्जिंग स्पीड अच्छा देखने को मिलता है, ओवरऑल बैटरी बैकअप भी आपको प्रो सीरीज में अच्छा देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात यहाँ पे हम लोग डिस्प्ले की करेंगे तो डिस्प्ले में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये एक वैलेट डिस्प्ले है 60 हर्ट्ज का।
और यहाँ पे आईफोन नॉन प्रो मॉडल से प्रो मॉडल में डिस्प्ले में आपको उतना ज्यादा अंतर नहीं पता चलेगा। यहाँ पे नॉर्मल जो आपको iPhone 13 में या तो iPhone 12 में जिस तरह का डिस्प्ले देखने को मिलता है, iPhone 12 Pro में भी उसी तरह का डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो डिस्प्ले इसका ओवरऑल सही है, लेकिन इसमें प्रो जैसा कोई भी खासियत नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करें तो नॉन प्रो मॉडल में आपको चार जीबी की रैम देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे प्रो मॉडल में आपका सिक्स जीबी रैम देखने को मिलता है। जबकि यहाँ पे अगर हम लोग iPhone 12 की बात करें तो iPhone 12 का जो बेस वेरिएंट होता है वो चार जीबी चौसठ जीबी होता है, जबकि 12 pro का जो बेस वेरिएंट होता है वो six GB one twenty eight GB होता है। तो यहाँ पे रैम ज्यादा है, इसलिए इसका जो परफॉर्मेंस है वो आपको 12 के कंपैरिजन में काफी ज्यादा हाई देखने को मिलेगा। और ये डिफरेंस आपको तभी पता चलेगा जब आप कोई हाई ग्राफिक्स इंटेंसिव काम करोगे, जैसे कि गेमिंग अगर करोगे, जैसे कि अगर आप एडिटिंग करते हो, तब आपको क्लियर पता चल जाएगा कि इसका जो स्पीड है वो उस नॉन प्रो मॉडल से काफी ज्यादा हाई है। अगर हम लोग यहाँ पे कैमरा की बात करें तो नॉन प्रो मॉडल से प्रो मॉडल में आपको काफी अच्छा कैमरा क्वालिटी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ओवरऑल आपको एक अल्ट्रा वाइड लेंस मिल जाता है, जिसके कारण अगर आप अल्ट्रा वाइड फोटोग्राफी करते हो तो इस फोन से काफी अच्छे से कर पाओगे। तो ओवरऑल इसका जो इमेज प्रोसेसिंग है वो भी काफी ज्यादा पावरफुल है। और यहाँ पे अगर अल्ट्रा वाइड लेंस को अगर हम लोग यहाँ पे छोड़ दे तो बाकी यहाँ पे नॉन प्रो और प्रो मॉडल में उतना ज्यादा डिफरेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो अब आ जाते हैं हम लोग हमारे फाइनल कंक्लूजन की तरफ। क्या आपको प्रो मॉडल लेना चाहिए या तो नॉन प्रो मॉडल? जिस प्राइस पे अभी आज के डेट में आपको iPhone 12 pro second hand में मिल जाएगा, उसी प्राइस में आपको नए में iPhone 13 मिल जाएगा। आप ओल्ड फोन को भी चला सकते हो, तब इस केस में आपको प्रो सीरीज के फोन में काफी अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। लेकिन अगर आपको सेकेंड हैंड फोन का प्रॉब्लम में नहीं फंसना है, क्योंकि जनरली जो सेकेंड हैंड फोन होता है उसमें आपको थोड़ा बहुत इशू देखने को मिलता है, तो अगर वो उस तरह का आपको कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में नहीं पड़ना है, उस केस में इसी प्राइस में आपका iPhone 13 भी आ जाएगा, आप iPhone 13 को भी ले सकते हो। लेकिन अगर लुक वाइज देखा जाए तो iPhone 12 Pro आपको काफी ज्यादा रिच फील देगा। बाकी आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हो आपको प्रो मॉडल ज्यादा पसंद है या नॉन प्रो मॉडल है, और आप कौन सा खरीदने वाले हो। तो ये था कंप्लीट वीडियो, आशा करता हूं आप लोगों को पसंद आया है। बाकी अगर इस वीडियो में कुछ भी छूट गया है iPhone 12 Pro के रिगार्डिंग तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई डेफिनेटली करूंगा। और हमारे चैनल पे अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.